पुलिस अभिनास की मा, पत्नी और बेटी को पुलिस इस्टिसन लेकी गई है जहाँ पर कड़ी पूछताच के बाद जब अभिनास के बारे में कोई सुराग नहीं मिला तो उनको छोड़ दिया जाता है अत्मानत महसूस कर रही, सावित्री, काजल और रस्मी घर लोटाती है आईए देखते हैं के आगे क्या होता है अगे क्या होता है अगे अगे, क्या हुआ, बेटा, पाली लेकर आओ बेटा, अब होने को बज़ा ही क्या था अविनास की वज़े से आज पुलिस्टेशन का भी मूँ देखना पड़ गया माझे, अब आप रोहें मत, अब हम कर भी क्या सकते हैं लिकिन पापा ऐसे बिना बता ही कहा जा सकते हैं सब जगे डूल लिया, अब और कहां डूलू मैं उन्हें तो परिशान हो गई हो रश्वी, बिटा ही काम करो, तुम अपने कबरे में जाओ, मुझे तुम्हें माँ से कुछ बात करने हैं जाओ क्या बात है मलजी देखो पहुलू, मैं तो अविनाज की मा हूँ और बच्चे अपनी गल्तिया मा से चिपाते रहते हैं क्या कभी तुमने अविनाज की इन गंदी हरकतों के बारे में पता चला कभी ने बलकि मैं तो ऐसा सोचती थी कि मैं इस दुनिया की सबसे भागशाले इस्त्री हूँ जो मुझे ऐसा पती मिला है लेकि मुझे क्या पता था कि वो मुझे इतना बड़ा दोका देंगे एक पतनी के होते हैं दूसरी औरस से संबंध रखना ये दोका नहीं तो क्या विश्वास खाते विश्वास खाते उसे तो नरक में भी भगवाल जगह नहीं देगा एसा बध कहिए मांजी जो भी है ऐसे भी है हाग के बेटे हैं और मेरे सुहाँ प्रटे इसले हाग बंध मैं बदुआ भी नहीं दे सती हूँ तुम्ही काम करो अब देर मत करो, बैग लो और चलते चलो, चलो जी माजी, चलो, देर मत करो पेगलपती बप्पा मोर्या, मंगल मूर्ती मोर्या, हमारे सारे विगनों को दूर कर दीजे देखिए काजल जी, आपके पती पर बारा महीने, बहुत ही भारे के प्रतिष्ठा और पद का स्वामी गुरू, मंगल की राशी में गोचर कर रहा है और बहुत ही उग्र हो गया है, इज़त तो बाजार में उचले की लेकिन पंडिजी, कोई तो उपाय होगा आजल जी, तकलीफ शुरू होने से पहले अगर उपाय कर लिया जाए, तो तकलीफ को टाला जा सकता है मगर एक बार जब तकलीफ शुरू हो जाती है, तो उसे कम करना बहुत मुश्किल होता है और उसमें समय भी बहुत ज्यादा लगता है पंडिजी, हम जैसे जैसे बताएंगे, जो कहेंगे, वह उसब करूँगे लेकिन आप मुझे ये बताएंगे कि अभी वह जहां भी है वह ठीक तो है ना, कहां है वह, कप तक आप आपाये शानत रहीए ओ पर अपने बहुत ही प्रिय और पूपनी जगा में सारी तुनिया से चिपे हुए परन्त भोड मानसिक अवस्था से कुछी हम दो पूपने सारी चाहिँ लिलगे शेल negativity में से बाहिए जम पॉकि अवस्थास लुद्स मैं लकnumber में कर दो कर दो जुब जुब जीओ मेरे बेटे खुब तरक्की करो जीवन मा देखना तुमारे आशिरवास से मेरे फिल्म भी हिट होगी और मा तुम भी चुनोना मोरत पे पूरी उनिट बहुत खुश होगी बटे काजल जातो रही है मेरी गुडिया को बोर्डिंग स्कूल में भीजने से पहले क्या मुंबई में पढ़ाई अच्छी नहीं होती वो मेरे साथ रहती थी घर पे तो मुझे बाहर चाने याने में अच्छा लगता था और अब तो मैं घर में ठीक हूँ बस मा अब तो इसकाडमिशन हो गया है पर मैं तुमसे वादा गरता हूँ साथ वी पास होने के बाद उसकाडमिशन मुंबई की से अच्छी स्कूल में करा दूँगा अब तो मुस्कुरा दूँगा ठीक है ठीक है अब तो मुझा जल्दी कर बाहर काजिल काने इंसार करेए देगा अच्छा मा अच्छा मा अच्छा मा अच्छा मैं अल्दी बेस सार्ण थेंक्यू नीता ओफिस का दियान खना पक्का सर्ण मेरे बेटी बहु की चूडी को बनाए रखना मेरे बेटी को थरखी देला खो, खो, खो जानते है अबिनाश कभी कभी ना मेरा मन करता है कि मुझे भी फिल्म में एक्टिंग करनी चाहिए अरे भाबा ऐसा क्यों होने लगाया तुम्हारे मन में ता कि में तुम्हारे साथ जाद से जाद समय बिता सगो और वैसे भी अभी रश्मी भी बोर्डिंग स्कूल चली गई है तो अब तो मैं थोड़ी शॉक अपने पूरे कर सकती हूँ ना मगर ऐसे ख्यालाना काजल मेरे लिव सही हुई है क्यों लड़किया इस लाइन में अपना शूख पूरा करने के लिए आती है और दूसरों के शूख का साधन बन जाती है मैं पुछ समझी लेए लेकिन कौन करते है इनका इस्तमाल जिसे जब मोका मिल जाता है तो वो तो औरतों की कोमल भावनाओं का इस्तिमाल करते ही है देखो काजल, मैं किसी बहस के मुद्दे भे नहीं जाना चाहता मैं नहीं चाहता कि मेरी बीवी किसी नुमाइश का साधन मन जाए लेकिन फिल्मी एक्ट्रिस की कितनी इज़त होती है वो तो देखो काजल यह एक्सपोज बीडिया है और मैं तुम्हे न अपनी जान से ज़्यादा प्यार करता हूं और अपनी आफ हमें बसाता रख में जाता हूं ठीक है बाबा अब मेरा पती मुझसे इतना प्यार करता है तो उसके लिए मैं कोई भी कुरवानी दे सकती हूं हां जोती बोलो सर ना इंने आपसे जो वादा किया थे मैं उसे पूरा करने जारी हूं आपके फैनेंसर वीर चंदानी से मिलने जारी हो और सर प्लीस आपने जो वादा किया था आप उसे याद रखती है गा देखो जोती, मैं तुम्हें कोई प्रेशन नहीं कर रहा जो भी तुम कर रही हो, अपनी मर्जी से कर रही हो पर ध्यान दखना, मीर चंदानी एक ऐसे इंसान है जो रेतिवे से भी तेल निकालेता है अपना ध्यान दखना ओके बाई सर क्या बात है, कौन है यह जोती? तुम नहीं समझोगी, यह फिल्मी बात है मा, तुम लोगों की बहुत याद आ रही है अच्छा बेटा नहीं हो न मैं तुमारा अच्छा बेटा नहीं हो काजल, अच्छा पती नहीं हो मैं तुमारा नहीं हो रश्मी, कभी अच्छा बाप नहीं बढ़ पाया बहुत याद आ रही है मा, तुम लोग मेरी लंबी उमर के लिए दुआए मागते रहे और मैं तुम्हें दोका देता रहा मैं तुमसे वादा करता हूँ, एक बार सब ठीक हो जाए फिर कभी ऐसी गल्दी नहीं करूँगा, मुझे बाफ कर दो दोस्तों एक कहावत तो आपने सुनी ही होगी, कहते है ना अब पस्ताय होत हिया, जब चिडिया चुक गई खेत, अविनास भी इसी तरह पस्ता रहा है देखिए अगले एपिसोड में मीर चंदानी और जोती की मुलाकात क्या रंग लाती है और दोस्तों आप लोगों ने हमारे एपिसोड देखा, इतना सारा प्यार दिया, आशीरबात दिया, इस सब के लिए तहे दिल से शुक्रिया, तब तक के लिए अलविदा मेपिसोडों आप लिए आप लोगों आपिसोड़ कि आप लोगों आपिसोड लोगों आपी सब कर दो वोगों आपिसोड़ कर सारा दिल से अरेक्ट के लिए फच्त। झाल झाल